नमस्कार। जिंदगी की असली उड़ान है बाकी, अपने इरादों का इम्तिहान है बाकी। अभी तो नापी है मुट्ठी भर जमीन, आगे अभी पूरा आसमान है बाकी। बीच बहस कार्यक्रम में मैं मोनिका पालीवाल तहे दिल से आप सभी का स्वागत करती हूँ। कहते हैं कि किसी राष्ट्र का निर्माण या किसी राष्ट्र का संपूर्ण विकास तब तक संभव नहीं हो सकता जब तक कि उस राष्ट्र के हर वर्ग को, हर अंग को, हर समाज के एक हिस्से को, परिवार को एक साथ लेकर आगे ना बढ़ा जाए। पिछले सप्ताह वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट की घोषणा की और उस घोषणा के बाद हर वर्ग को, हर परिवार को कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सौगात देने की पूरी कोशिश की गई है। लेकिन वास्तव में इस बजट का क्या प्रभाव रहा, खास तौर पर उद्योग पर, व्यवसाय पर, व्यापार पर, इस पूर्ण जगत पर आखिर किस तरह से सारे प्रावधानों ने अपना असर डाला है या डालेगा, इस खास विषय पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ बीच बहस कार्यक्रम में बेहद खास मेहमान मौजूद हैं। सबसे पहले मैं स्वागत करूंगी श्री अरुण अग्रवाल जी का। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
नमस्ते नमस्ते,
अरुण अग्रवाल जी कार्यकारी अध्यक्ष हैं फोर्टी के और सचिव और प्रवक्ता हैं Rajasthan chamber of commerce and industry के। एक बार फिर सर आपका बहुत बहुत स्वागत हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
अरुण जी, मेरा पहला सवाल आपसे यहीं से शुरुआत करती हूं कि बजट की घोषणा हो चुकी है, आपकी दृष्टि में इस पूरे बजट को आप किस तरह से देखते हैं, क्या आपकी प्रतिक्रिया है?
देखिए मोनिका जी, अभी एक फरवरी को माननीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी 2021-22 का सेंट्रल बजट पेश किया।
जी।
मैं बोलना चाहूँगा आपके मार्फत, ये आज तक के देश में इतिहास में पहला पेपरलेस बजट है जो India made in India tablet पर पढ़ा गया है।
जी। बिल्कुल।
तो ऐसा डिजिटल इंडिया की तरफ, ये इसका मतलब हुआ डिजिटल इंडिया की तरफ इंडिया जा रहा है।
जी।
दूसरा मैं कहना चाहूँगा, ये बजट कारपोरेट, कृषि, स्वास्थ्य, रोजगार, हर क्षेत्र को छूते हुए इतना बढ़िया बजट इन्होंने पेश किया है। ये खाली एक साल का बजट नहीं है, इसमें लॉन्ग टर्म प्लानिंग है कि देश आत्मनिर्भर भारत की तरफ आगे बढ़ेगा।
जी। बिल्कुल। जी बिल्कुल। आ, सर, आपने कहा कि मोटे तौर पर आपको लगा कि सब कुछ बहुत अच्छा है। उद्योग, व्यापार और व्यवसाय जगत के लिए यदि कहूँ तो सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को बताएं कि क्या-क्या प्रावधान किए गए हैं और अब इसी से जुड़ती हुई एक और बात कि आप इन प्रावधानों से कहाँ तक संतुष्ट हैं।
देखिए, इस आपदा आफत वाली कोविड महामारी के बाद ये पहला बजट था और अभी कोरोना पूरी तरह ख़त्म नहीं हुआ है।
बिल्कुल।
ऐसे में माननीय वित्त मंत्री जी का और हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र जी मोदी का पूरा फोकस रहा है कि राजस्थान पूरे हिंदुस्तान का व्यापार उद्योग जगत कैसे तरक्की करे, क्योंकि एमएसएमई सेक्टर पे उन्होंने विशेष जोर दिया, लघु उद्योगों पर विशेष जोर दिया।
जी। जी।
आज पंद्रह हजार करोड़ रुपया का इन्होंने एमएसएमई में प्रावधान करके ये दर्शा दिया है कि हम व्यापार उद्योग जगत को उस शीर्ष स्थान पर आत्मनिर्भर भारत पर ले जाना चाह रहे हैं कि जो मेड इन इंडिया का सपना जो भारत सरकार का है वो निश्चित रूप से साकार होगा।
जी। जी। जी।
छोटे-छोटे लघु उद्योगों को बढ़ावा देकर। और एक बात और कहना चाहूँगा, मेरे याद आई, अभी हाल ही कोरोना काल में यूएसए की world magazine CEO world magazine ने सर्वे किया, उसमें पूरे वर्ल्ड में उन्होंने इंडिया को भारत फर्स्ट नंबर दिया है इन्वेस्टमेंट के हिसाब से, व्यापार के हिसाब से।
जी। जी।
और चूंकि राजस्थान में अपने उसमें राजस्थान को स्टेट वाइज भी पांचवा स्थान मिला है, यह हमारे लिए गौरव की बात है।
जी।
हम सरकार की मैं इस पे जो व्यवस्था है उसके लिए धन्यवाद देना चाहूँगा।
जी, बिल्कुल आपने ठीक कहा। अरुण जी, आपने यहाँ पर बात करी कि व्यवसाय जगत के लिए, एमएसएमई के लिए, तो थोड़ा सा और विस्तृत जाकर बताएं कि क्या प्रावधान किए गए हैं एमएसएमई को लेकर।
देखिए, एमएसएमई को लेकर काफ़ी सबसे बड़ी बात तो क्या, इंपोर्ट ड्यूटी को इन्होंने बढ़ा दिया गया है।
बिल्कुल।
इसके कारण जो बाहर से आने वाले आइटम है, कई आइटम तो महंगे भी हुए हैं, कई सस्ते भी हुए। जो हमारे जैसे लोहा, स्टील, सोना, चांदी, प्लेटिनम इत्यादि सस्ते हुए हैं।
जी। जी।
कुछ आइटम महंगे हुए हैं क्योंकि वो महंगे होने का कारण कि वो बाहर से ज़्यादा आते थे। और वही बात मैं दोबारा बोलूँगा, मेड इन इंडिया वाला और आत्मनिर्भर भारत वाले के हिसाब से ही मोबाइल, एसी, फ्रिज, ये लग्जरियस आइटम जो है, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम, इनको ज़रूर थोड़ा महंगा कर दिया गया है।
जी। जी।
इसके अलावा सबसे बड़ी बात, हमारे टैक्स में इन्होंने काफ़ी बेनिफिट दिए।
बिल्कुल।
हमको ये पूरे व्यापार जगत को आशा थी, पूरे हिंदुस्तान के व्यापार जगत को आशा थी, एक मन में डर था, भय था कि एक कोरोना टैक्स के रूप में, चूंकि कोरोना में इतना रुपया खर्चा हुआ है, ऐसे में कोरोना टैक्स के रूप में कुछ आएगा।
जी। एक जी।
लेकिन माननीय वित्त मंत्री जी ने न तो कोई कोरोना टैक्स लगाया, न ही किसी प्रकार का करारोपण नया किया है और व्यापार उद्योग जगत बढ़ाने के लिए उन्होंने अपनी भावना को यहाँ दर्शाया है।
जी। जी। बिल्कुल। राहुल जी, एक बात मुझे ये बताएं कि, सॉरी अरुण जी, मुझे आप बताएं कि जब कभी भी हम बिजनेस की या कॉरपोरेट सेक्टर की, व्यापार की, व्यवसाय की जगत की बात करते हैं तो कहते हैं ना, एक लाइन है कि कथनी और करनी में अंतर होता है। प्रोविजंस दिए गए हैं, बजट आया है, सौगातें दी गई हैं, लेकिन किसी भी चीज़ को थ्योरेटिकली बोलना, पढ़ना और प्रैक्टिकली उसको अप्लाई करना, इसमें कुछ अंतर आ जाता है। तो किस तरह की चुनौतियां इस क्षेत्र में देखने को मिल रही हैं?
देखिए, अभी चुनौती जैसा अभी माननीय प्रधानमंत्री जी का भी यही नारा है और हम व्यापारी उद्यमियों का भी यही नारा है। अभी जो वर्ल्ड में विषम परिस्थितियाँ चल रही है, चाइना का सबको मालूम है उदाहरण, ऐसे में अपने मन में भावना दृढ़ संकल्प का जो जज्बा है उसके लिए हमको डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, स्टेट वाइज नहीं डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हमको पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना।
जी।
और इंफ्रास्ट्रक्चर की जब इंफ्रास्ट्रक्चर में तो इन्होंने इतना ज़बरदस्त इसमें काम किया है, इतना बजट में प्रावधान किए इंफ्रास्ट्रक्चर, चाहे रेलवे हो, सड़क हो।
जी।
अभी जैसे वेस्ट बंगाल को इन्होंने पच्चीस हज़ार, चूँकि मैं अभी कलकत्ता में जन्मा बड़ा हुआ हूँ, तो वेस्ट बंगाल में इन्होंने पच्चीस हज़ार करोड़ रुपया दिया।
जी।
कोलकाता के सिलीगुड़ी हाईवे, कलकत्ता सिलीगुड़ी हाईवे को निर्माण करने के लिए ज़बरदस्त इन्होंने प्रोविजन दिया है।
जी।
तमिलनाडु के लिए एक लाख करोड़ दिया, पैंसठ हज़ार करोड़ रुपया कन्याकुमारी इसको डेवलप करने के लिए दिए।
जी।
तो निश्चित रूप से ये सारे विकास इंडिया को आगे ले जाएंगे।
बिल्कुल। अरुण जी, आपसे पूछूंगी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमेशा युवा पीढ़ी को आगे बढ़ाना चाहते हैं, युवाओं को सशक्त करना चाहते हैं, उन्हें प्रशिक्षित करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि जिस भारत की नींव हम युवा पीढ़ी के कंधों पर देखते हैं वो हमेशा से आगे बढ़ती रहे और वो हमेशा वोकल फॉर लोकल, इसके लिए हमेशा पुरजोर जोर देते रहे हैं। तो इस वोकल फॉर लोकल को आप केंद्रीय बजट से किस तरह से कोरिलेट करेंगे?
बिल्कुल मोनिका जी, आपने सही कहा, हमारे प्रधानमंत्री जी का ये विजन है। और यूथ के लिए जो आप बात करी है, यूथ चूंकि इंडिया का पॉपुलेशन में वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा यूथ पॉपुलेशन इंडिया में है और वर्ल्ड के सबसे बड़े यूथ आइकॉन स्वामी विवेकानंद है।
बिल्कुल। जी।
आज भी वो यूथ के बीच में आइकॉन के रूप में विद्यमान है और उनका ये कहना भी था कि जब तक लक्ष्य को प्राप्त नहीं हो तब तक आगे बढ़ते जाओ। और हमारे प्रधानमंत्री जी का भी यही है कि जब तक वो किसी चीज़ को हाथ में ले लेते हैं, सोच लेते हैं, ठान लेते हैं, तो जब तक पूरा नहीं होता है वो निश्चित रूप।
जी।
तो युवाओं के लिए इन्होंने काफ़ी कुछ इस बजट में किया है कि उद्योगों के बारे में, सेल्फ डिपेंड के बारे में, बैंक की पॉलिसियाँ चेंज करके कई तरह के इंटरेस्ट और स्टार्टअप बिजनेस लाके इन्होंने युवाओं के लिए एक सुअवसर दिया है कि हमारे युवा को अब बाहर जाके नौकरी करने की ज़रूरत नहीं है। वो नौकरी के बजाय इन, इनका बजट में ये मूल भावना है कि नौकरी के बजाय वो एंटरप्रेन्योर बने और देश को लीड करें।
जी। जी। अरुण जी, मुझे एक बात यहाँ पे याद आती है सवाल से पहले कि जब मुल्कों की और राष्ट्रों की बात होती है तो सभी को अपने बिजनेस, अपने परमाणुओं के लिए नाज था। कहते हैं ना, सारे मुल्कों को नाज था अपने परमाणु पर, लेकिन कायनात सिमट गई एक छोटे से कीटाणु पर। कोविड नाइन्टीन जैसी परिस्थिति, इस चुनौती के बाद, इस तकलीफ के बाद अर्थव्यवस्था पूरी तरह से चरमरा चुकी है। अब ऐसी स्थिति में ये बजट आर्थिक दृष्टि से, अर्थव्यवस्था से किस तरह से एक मजबूती की मिसाल बनकर कायम रहेगा?
बिल्कुल, ये बजट जो है, जो हमारी अभी स्थिति रही कोविड काल में और जो भारत सरकार ने जिस तरह का वेल मैनेज किया, जिस तरह के हौसलों से किया, मैं कहूँगा मंजिलें उन्हें ही मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, मंजिलें उन्हें ही मिलती है जिनके सपनों में जान होती है।
जी।
पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है, पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है।
हौसलों से उड़ान, बिल्कुल।
जिस तरह का हौसला हमारी भारत सरकार, हमारे प्रधानमंत्री जी, हमारे वित्त मंत्री जी और सारे मंत्रालय ने इस कोविड काल में जिस तरह का वेल मैनेज किया, उसका पूरा उदाहरण पूरा वर्ल्ड में आज भारत की प्रशंसा हो रही है इस कोविड मैनेजमेंट के लिए।
जी। बिल्कुल। आ, सर मैं यहीं पर आपको बात से जोड़ना चाहूँगी कि जब युवा पीढ़ी की बात हो रही है, कोविड नाइन्टीन सिचुएशन की बात हो रही है, और मुझे लगता है ये एक ऐसी तकलीफ, एक ऐसी त्रासदी बन चुकी है जिसे हम आज तक भी नहीं उभरे हैं। ऐसी स्थिति में सरकारी योजनाएं, परियोजनाएं, प्रावधान, प्रोविजंस, कानून, संशोधन, अधिनियम, ये सारी की सारी चीज़ों से शहरी क्षेत्र, विकसित लोग, एजुकेटेड लोग ये आगे आ जाते हैं। लेकिन आज भी पिछड़ापन, गरीबी, ग्रामीण स्थिति और कहीं ना कहीं मैं यदि कोरिलेट करूं तो छोटे और लघु उद्योगों वाले लोग आज भी कहीं ना कहीं त्रस्त हैं। तो इस बजट के बाद उन लोगों के लिए कितना अच्छा रहेगा?
निश्चित रूप से भारत देश ग्रामीण प्रधान देश है। यहाँ व्यापार उद्योग गांव, तहसील, ढाणी स्तर पर फैले हुए हैं। लोग ऊपर मकान रहते हैं गांव में और नीचे अपना आटा चक्की लगा रखे हैं, ऑयल का एक्सपेलर लगा रखे हैं।
जी।
ऐसे में इनको सब देखते हैं भारत सरकार की तरफ, जिस तरह आज इन्होंने घोषणा की बजट में सात टेक्सटाइल पार्क लाएंगे, ये बहुत बड़ी बात है।
जी। जी।
टेक्सटाइल पार्क लाना, भारत को टेक्सटाइल में आत्मनिर्भर बनाना।
जी।
जो हम टेक्सटाइल कोई टाइम में यूरोप में डिपेंड होते थे, आज भारत खुद टेक्सटाइल पार्क बना के और टेक्सटाइल इंडस्ट्री को आगे बढ़ाएगा। इस तरह रेलवे लाइन में मैं देखा, रेलवे में इन्होंने घोषणा की रेलवे को इलेक्ट्रिफिकेशन कर रहे हैं, जहां भी ब्रॉडगेज लाइन है पूरा इलेक्ट्रिफिकेशन इस साल हो जाएगा।
जी। जी।
ये प्रधानमंत्री जी का निश्चित रूप से स्वागत योग्य कदम है।
जी। आ, मैं आपसे अगला सवाल ये कहूँगी कि प्रधानमंत्री मोदी जी के विजन के बाद जब ये बजट की घोषणा हुई तो आत्मनिर्भर भारत पैकेज को आप किस तरह से यहाँ को रिलेट करेंगे?
देखिए, आत्मनिर्भर
मतलब हम हम भारत को विकसित बनाना चाहते हैं सर, ये हम, हम सभी जानते हैं कि विकासशील से निकालकर हम उन देशों में, उन राष्ट्रों में पहुंचना चाहते हैं जो विकसित देशों की श्रेणी में है। तो यहाँ आत्मनिर्भर भारत पैकेज कितना सहायक सिद्ध होगा?
देखिए, आत्मनिर्भर भारत पैकेज बजट के जो शुरुआत में ही बोले कि ये कारपोरेट कृषि स्वास्थ्य पर है। अब स्वास्थ्य का ही उदाहरण लेता हूं मैं, दो लाख तेईस हजार आठ सौ छियालीस लाख करोड़ रुपया इन्होंने स्वास्थ्य पर बजट में प्रावधान किया गया है, जो पिछले साल करंट ईयर में चौरानवे हजार पैंतालीस, चौरानवे लाख पैंतालीस हजार दो सौ करोड़ रुपया मान, मतलब एक सौ सैंतीस परसेंट वृद्धि स्वास्थ्य में।
जी। जी।
जी।
और इस जीडीपी का एक परसेंट हिस्सा स्वास्थ्य के ऊपर खर्चा तो जहां जिस देश का नागरिक स्वस्थ होगा निश्चित रूप से वो व्यापार, उद्योग हर क्षेत्र में तरक्की करेगा, उन्नति करेगा। हमको विदेशों का मुंह नहीं देखना पड़ेगा स्वास्थ्य के लिहाज से, स्वास्थ्य की दृष्टि से।
जी।
और वैक्सीनेशन की भी जहां बात करता हूं, आज पैंतीस हजार करोड़ का उन्होंने वैक्सीनेशन में प्रावधान किया है और न्यूमोकोकल वैक्सीन जो भारत द्वारा निर्मित है इसको पूरे देश में लगाने का प्रोग्राम है।
बिल्कुल। जी। जी।
तो निश्चित रूप से जब स्वास्थ्य ठीक रहेगा तो आत्मनिर्भर भारत भी बनेगा और देश का हर नागरिक स्वस्थ, सुंदर और प्रगति करेगा।
जी बिल्कुल। आ, सर मेरा अगला सवाल आपसे ये होगा कि डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग यानी कि घरेलू विनिर्माण को हम जैसे बहुत पढ़ते आए हैं कि मेड इन आ, किसी अलग राष्ट्र के लिए, किसी दूसरे राष्ट्र के लिए, लेकिन मेड इन इंडिया इस बजट के बाद, क्योंकि आज की युवा पीढ़ी जहां एक तरफ जॉब्स के लिए रुझान रखती है, वहीं दूसरी तरफ एंटरप्रेन्योरशिप के लिए या अपना कुछ खड़ा करने के लिए भी वो उतनी ही डेडिकेटेड है। ऐसी परिस्थिति में हम इस बजट को मेड इन इंडिया प्रोडक्ट से कैसे बूस्ट करवा सकते हैं?
बिल्कुल सही कहा है आपने Monika ji, Made in India बहुत बड़ा हमारा एक स्लोगन भी है और एक विजन भी है।
ji. बिल्कुल।
छोटे छोटे उद्यमी जो पढ़ लिख के जो आज रोजगार की समस्या को आप मैं इससे जोड़ना चाहूँगा, जो रोजगार आज पढ़ लेते हैं हमारे और उनको रोजगार नहीं मिलता, ऐसे में जो इन्होंने मेड इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत वाली बात ही वापस घूम के आती है।
जी बिल्कुल। जी।
ऐसे में स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीड्योर भारत सरकार को हर तहसील स्तर पर, जिला स्तर पर स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग और फैसिलिटेशन सेंटर, जैसे कोविड का सेंटर बनाया गया हर जगह, वैसे ही फैसिलिटेशन सेंटर बनाया जाए जिससे एंसिलरी यूनिट तक, आज एक टीवी को हम बनाना चाहते हैं तो टीवी के टोटल कंपार्टमेंट, टोटल पार्ट्स, तो उसमें आईसी और उसमें क्या-क्या लगते हैं वो सब, जैसे IT sector में काफ़ी संभावना है, दवाइयों के सेक्टर में एपीआई जो दवाइयों का मेन रॉ मटेरियल है वो उसका 78% बाहर से इंपोर्ट होता है।
जी। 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 बिल्कुल।
ऐसे में हमको फोकस करना पड़ेगा, इंपोर्ट का सब्स्टिट्यूट तैयार करना पड़ेगा कि जो इंपोर्ट हम करने जिसके कारण हमको इंपोर्ट पर निर्भर करना पड़ता है, वो यदि प्रोडक्शन यहाँ होना चालू हो जाए और वो सारे स्टेट और डिस्ट्रिक्ट वाइज में उसको फोकस करके उसके एसओपी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बना के और नोडल अफसर नियुक्त कर दिया जाए और ट्रेनिंग दिया जाए और बैंक को भी उसके साथ जोड़ दिया जाए, अवेयरनेस प्रोग्राम चलाया जाए, तो निश्चित रूप से वो मुकाम एक दिन निश्चित रूप से हासिल।
जी। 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 सर ये यहीं पर आपकी बात को मैं एक बार पूछना चाहूँगी कि जहां IT sector की बात हो रही है, जहां पर बड़े-बड़े उद्योगों की बात हो रही है, लेकिन फिर मेरा सवाल वहीं पर आकर रुकता है कि बड़े उद्योग, बड़े क्षेत्र आगे आने के लिए और भी इच्छुक तो हैं ही, लेकिन बढ़ भी जाएंगे, लेकिन इस आत्मनिर्भर भारत से छोटे और लघु उद्योगों का किस तरह से आगे जाकर विकास सहायक हो पाएगा?
देखिए, छोटे एक दिन में कोई भी बड़ा नहीं बन सकता, एमएनसी नहीं बन सकते, उसके लिए छोटे रूप में ही चालू करना पड़ेगा।
जी।
वही आपकी वाली बात कि जिंदगी की असली उड़ान अभी बाकी है, जिंदगी के कई इम्तिहान अभी बाकी है।
जी। बिल्कुल। जी।
फिलहाल तो नापी है हम भारतवासियों में मुट्ठी भर जमीन, भारतवासियों के लिए पूरा आसमान बाकी है, भारतवासी पूरा आसमान बाकी है।
आगे अभी पूरा जी, जी। बिल्कुल ठीक कहा आपने। सर, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि आपके जीवन का कार्यकाल बहुत लंबा है और जितना लंबा कार्यकाल है निश्चित तौर पर उतना ही बेहतरीन आपका अनुभव भी है। चाहे दुकानदार महासंघ के रूप में बात करूँ, चाहे ट्रेड, मैन्युफैक्चरिंग, कॉमर्स, इंडस्ट्रीज के रूप में बात करूँ, आपने हर क्षेत्र में अलग-अलग जगहों पर अपना दमखम दिखाया है निश्चित तौर पर। लेकिन आप इस बात को बेहतरीन तरह से जानते हैं कि व्यवसाय के लिए, व्यापार के लिए, उद्योग के लिए और इस जगत के लिए किस तरह की चुनौतियां, किस तरह के चैलेंजेस रहते हैं। तो इस बजट की घोषणा के बाद और पहले आप इन चुनौतियों को और उसके समाधान को किस रूप में देखते हैं?
देखिए, मैं कहना चाहूँगा आपके मोनिका जी, ये चुनौतियों की बात आपने की, सेंट्रल से काफ़ी स्कीम आती है, काफ़ी प्रोसीड्योर आते हैं, काफ़ी प्लानिंग्स आते हैं, किंतु स्टेट और सेंट्रल के कोऑर्डिनेशन नहीं होने के कारण वो धरातल पे कई पॉलिसियाँ, कई प्लानिंग नहीं उतर पाती है।
जी। जी। बिल्कुल।
ऐसे में केंद्र सरकार को ये चाहिए वो सब स्टेट को अपनी जो पॉलिसी लाए, जो प्रोसीड्योर लाए, जो हम उद्योगों के लिए लाए, उनको वहाँ तक पहुँचे, अंतिम छोर तक पहुँचे, अंतिम ग्राहक तक सब चीज़ पहुँचे, तो निश्चित रूप से भारत प्रगति करेगा।
जी। जी। जी बिल्कुल। आ, बजट की बात हो रही है तो हम बाकी मुद्दों को भी कैसे छोड़ सकते हैं। स्वास्थ्य को लेकर बताएँ कि किस तरह से प्रावधान किए गए हैं और कितने कारगर साबित होंगे।
स्वास्थ्य का तो जैसे मैं अभी बात बताया आपको कि एक जीडीपी का एक परसेंट हिस्सा, ये पहली बार हिंदुस्तान के इतिहास में हुआ है कि पूरी जीडीपी का एक परसेंट हिस्सा स्वास्थ्य पे रखा गया।
जी।
इसका मतलब है कि हम जो कभी आज सुनते थे अमेरिका जा रहे हैं, कोई कैंसर हो गया, सिंगापुर जा रहे हैं इलाज के लिए, तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने स्वास्थ्य को विशेष फोकस किया है कि भारत का हर नागरिक स्वस्थ रहेगा तो हर क्षेत्र में प्रगति करेगा।
जी। जी।
जैसा मैं बताया कि दो पॉइंट टू लाख करोड़ रुपया स्वास्थ्य के ऊपर खर्चा करके इन्होंने ऐसा स्वास्थ्य का और इतना वेल मैनेज किए हैं स्वास्थ्य के मैटर पे। और यहाँ आज देख रहे हैं कि कितने आईसीयू खुल चुके हैं, कितने, ये अपने लिए एक अपॉर्चुनिटी के रूप में भी आई।
जी।
आज कोरोना आया है लेकिन भारतवासियों ने इसको अपॉर्चुनिटी के रूप में लिया, भारतवासी से घबराए नहीं।
जी।
आज वर्ल्ड की स्थिति देखते हैं कितने डेथ हुई, कितने क्या हुए, लेकिन भारत में अपने को ऐसी कोई घटना नहीं देखने को मिली, कहीं सुनने को नहीं मिली, क्योंकि इतना वेल मैनेज हेल्थ मैनेजमेंट हुआ।
बिल्कुल।
और इस बजट में अब जितना प्रावधान कर दिया गया, इसके अलावा इन्होंने कई तरह के पढ़ा एजुकेशन सेक्टर में बता, क्योंकि एजुकेशन से ही स्वास्थ्य और सारा रिलेटेड है।
जी।
आज सौ से ज़्यादा सैनिक स्कूल खोलने का ऐलान किया गया है। आज लेह में सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनाने की घोषणा की, सात सौ पचास एकलव्य स्कूल खोलने की घोषणा की गई।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और महिलाओं के लिए तो मैं कहना चाहूँगा, महिलाएं विशेषकर, आप भी महिला चूंकि मोनिका जी, और महिलाओं के लिए उन्होंने पूरा हर सेक्टर में हर प्लेटफार्म पर काम करने की छूट दी है और साथ में रात्रि शिफ्ट में भी काम करने की, जो क्योंकि महिलाएं जब तक पुरुष से कदम से कदम मिलाए, कंधे से कंधे मिला नहीं चलेगी, वो देश कभी प्रगति नहीं कर।
जी। जी।
ऐसे में माननीय मोदी जी ने और भारत सरकार ने जितनी ये भावनाएं व्यक्त है महिलाओं के प्रति, श्रमिकों के विशेष काम किया।
जी।
आज हम कोरोना काल में देखिए श्रमिक माइग्रेट कर गए, अपने जन्म स्थान चले गए, तो श्रमिकों के लिए एक पोर्टल खो-, खोलने की घोषणा की है, जिससे पूरे इंडिया में कहीं भी क्या श्रमिक है, जैसे हम इंडस्ट्री वाले को श्रमिकों की प्रॉब्लम आ गई उसमें कोरोना काल में, स्किल लेबर की विशेषकर प्रॉब्लम।
जी।
मैं आपके चैनल के मार्फत, दूरदर्शन चूंकि सबसे ज़्यादा रिलायबल चैनल है पूरे हिंदुस्तान का, मैं इससे अनुरोध करना चाहूँगा भारत सरकार से कि मनरेगा जो महात्मा गांधी ग्रामीण विकास योजना है उसको हमारे इंडस्ट्री से जोड़ दिया जाए तो निश्चित रूप से इंडस्ट्री में जो छोटे लघु उद्यम उद्योगों में श्रमिक की जो समस्या आती है वो दूर होगी और इनका चूंकि आधार लिंक भी है हमसे, तो आधार लिंक से हम पेमेंट भी इनको कर सकते हैं।
जी। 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 जी आ, तो कुल मिलाकर क्या हम कह सकते हैं कि कोविड 19 की परिस्थिति के बाद, इस पूरा बजट आने के बाद जो परिवर्तन देश में ज़रूरी थे, जो लाजमी थे कि कम से कम इतना तो हो, और उसके बाद हम जिस आ, ग्राफ को हम वी शेप में नीचे आ चुके थे, क्या हम उससे उभरने के लिए अब तैयार रहेंगे?
बिल्कुल, अब अब ये तो तैयारी हो चुकी है और हम भारत, और फिर मैं बोलना चाहूँगा फिर आपके कि सूरज रोशनी नहीं मांगता आसमान के तारों से, खुद की ताकत से लेना होगा अपना अधिकार जोरों से, खुद की ताकत से लेना होगा अपना अधिकार जोरों से। तो जिस तरह भारत सरकार ने सेंट्रल बजट में इतने प्रावधान किए, बीमा सेक्टर में चौहत्तर परसेंट एफ डी आई को खोल दिया है। आज बीमा कंपनियां जो यहाँ की है वो कुछ मनमानी कर, करती है। अब ये कंपटीशन होगा बीमा सेक्टर में, इससे क्या होगा कि आपस में एक अच्छा वातावरण होगा।
जी।
लोन पर ब्याज की छूट सीमा घटा दी इन्होंने, डेढ़ लाख रुपया एक साल तक के लिए और बढ़ा दी है, ये स्वागत योग्य कदम है।
जी।
इसके अलावा हमारी जो ये जो टैक्स डिस्प्यूट होता था, ट्रिब्यूनल में जाते थे, उसको फेसलेस करने का प्रोग्राम किया गया और छः साल की सीमा घटा के तीन साल तक के केस को ही खोला जाएगा।
जी।
पचास लाख से ऊपर या उससे तो उसकी बात अलग है, बाकी जनरल वे में पचास लाख के तक की टैक्स डिस्प्यूट में तीन साल तक की फाइल को ही खोलने का प्रावधान। तो ये सब प्लस पॉइंट है भारत को आगे प्रगति पर ले जाने वाले।
जी। जी अरुण जी, मेरा अगला सवाल पर जाने से पहले मुझे एक बात फिर याद आती है कि छत टपकती है उस किसान की, फिर भी वो बारिश की दुआ करता है। किसान हमारे समाज का एक ऐसा व्यक्ति, एक ऐसा प्राणी है जो अपने लिए नहीं, हमेशा दूसरों के लिए जीता है। उस फसल को बोने से लेकर और काटने तक का उसका सफर, कहते हैं ना, सोच से संभावनाओं तक का सफर हौसलों से होकर गुजरता है। तो एक किसान के हौसले को नमन है। ऐसी स्थिति में उस किसान वर्ग के लिए क्या प्रावधान किए गए हैं और क्या सचमुच क्या वो उससे लाभान्वित होगा?
बिल्कुल, जो एमएसएमई इस बजट में रखा गया है, एमएसएमई स्कीम का, एमएसएमई का प्रावधान, वो स्वागत योग्य कदम है।
जी।
इससे निश्चित रूप से किसानों को बहुत ज़्यादा फायदा होगा। साथ ही किसानों के लिए जल जीवन मिशन, जल किसानों का सबसे बड़ा रॉ मटेरियल है और जल जीवन मिशन में बजट में दो करोड़ दो टू पॉइंट एटी सिक्स लाख करोड़ रुपया का इतना भारी बजट जल के लिए, पानी के लिए जो किया गया है, वो निश्चित रूप से स्वागत योग्य कदम है।
जी। जी।
इससे किसान तो लाभान्वित होंगे, हम व्यापारी उद्यमी भी लाभान्वित होंगे और इसके अलावा पेयजल का भी इसमें प्रावधान किया गया है।
जी।
कई अपने हजारों गांव और जहां पानी की आज भी सुव्यवस्था नहीं है, ऐसे में पानी की व्यवस्था निश्चित रूप से ये स्वागत योग्य कदम है।
जी आ, मुझे आप ये बताएं सर कि महिलाओं के बारे में बात हुई, कृषि के क्षेत्र में बात हुई, किसानों की बात हुई, लेकिन स्पेशली जो ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं या कृषि से संबंधित जो लोग हैं उनके लिए बहुत सारी चुनौतियां हैं, बहुत सारी समस्याएं हैं, तो क्या उन समस्याओं के निवारण के रूप में कानून पहले भी थे, आ, प्रावधान पहले भी थे, लेकिन क्या वास्तविकता का रूप ले पाएगा ये सब कुछ?
बिल्कुल, ये डिजिटल इंडिया का जो प्रावधान है, आज जो पैसा जा रहा है, अभी कितने लाख करोड़ रुपया इस कोरोना काल में digital payment, digital DBI, digital payment के मार्फत से डायरेक्ट खातों में गया है। गरीबों के, किसानों के, सबके खाते में पैसे जाने के कारण निश्चित रूप से वो आत्मनिर्भर होंगे और हर क्षेत्र में अपनी तरक्की करेंगे।
जी। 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 जी आ, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत शुक्रिया कहूँगी अरुण जी कि आप हमारे दर्शकों के साथ रूबरू हुए और कहते हैं ना theoretical is a different thing, लेकिन प्रैक्टिकली बात करना और उसको सही तरह से दर्शकों के साथ बताना, आपने ये काम बखूबी किया। चलते चलते आप हमारे दर्शकों को, लघु और कुटीर उद्योग से जो जुड़े हुए व्यक्ति हैं उनको, जो कृषि से संबंधित लोग हैं, जो किसान वर्ग हैं, उन सभी को चलते चलते आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं तो दो लाइन में ही संदेश देना चाहूँगा, विश्व विजय का सपना अपना अब साकार करेंगे हम, विश्व विजय का सपना अपना अब साकार करेंगे हम, संगठन, संगठ, शक्तिवान संगठित राष्ट्र बन जन आधार बनेंगे हम, शक्तिवान संगठित राष्ट्र बन जन आधार बनेंगे।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया अरुण अग्रवाल जी, आपको एक बार फिर बहुत बहुत शुक्रिया कि इतनी बखूबी हमारे दर्शकों के साथ रूबरू होकर आपने बजट की घोषणा के बाद आम जन के रूप में, एक कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में, इंडस्ट्रीज और ट्रेड से जुड़े होने के बाद सभी मानसिकताओं को जोड़ते हुए आपने इतनी अच्छी तरह से हमारे साथ में बातचीत की। बिल्कुल ठीक कहा आपने कि हम भी उम्मीद करेंगे कि हमारे देश का बजट इतना प्रभावी हो कि देश की प्रगति हो सके, गरीबों को उनके अधिकार मिले, कोई भी रात को भूखा ना सोए। चलते चलते सिर्फ इतना ही कहूंगी कि ना मरे सीमा पर जवान, ना मरे सीमा पर जवान और खेतों में कोई किसान, बस बना रहे यूं ही मेरा भारत महान। नमस्कार।